दोस्तों, JavaScript के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे Form Validation अप्लाई करना। आज का जो Form Validation होगा इसमें हम ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी, मतलब कि जितने भी फील्ड्स है वो सब कंपलसरी हैं, आप किसी भी फील्ड को खाली नहीं छोड़ सकते। एक वैलिडेशन होगा ये, और दूसरा वैलिडेशन होगा पासवर्ड एंड कंफर्म पासवर्ड का। जब भी आप कहीं पे यूजर आईडी क्रिएट करते होंगे और पासवर्ड मेंशन करते हो, चाहे आप गूगल अकाउंट ही बना रहे हो, तो वहाँ पे आपने देखा होगा कि पहला टर्म लिखते हो आप पासवर्ड और फिर आता है कंफर्म पासवर्ड। जब आप दोनों में सेम पासवर्ड डालते हो तभी आप उसमें सबमिशन कर पाते हो। तो वही चीज़ आज के इस वीडियो में हम क्रिएट करना सीखेंगे। एक डेमो मैं आपको शो करता हूँ। जैसे यहाँ पे पहला डेमो है ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी का, तो मैंने ये लिखा और मैं यहाँ पे करता हूँ सबमिट पे क्लिक। तो यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी, मतलब जितने भी फील्ड्स हैं उनमें कुछ ना कुछ लिखा होना चाहिए। दूसरा मैं क्या करता हूँ कि चलो ठीक है सब में लिख देते हैं। मैंने यहाँ पे पासवर्ड डाला वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, और मैं यहाँ पे आता हूँ वन टू थ्री फोर, एक जो फाइव नंबर है वो मैंने नहीं डाला यहाँ पे। मैं करता हूँ सबमिट पे क्लिक, तो यहाँ पे क्या लिखा रहा है, प्लीज एंटर सेम पासवर्ड, यानी दोनों में क्या होना चाहिए, सेम पासवर्ड होना चाहिए। मैं करता हूँ ओके, और यहाँ पे जो मैंने फाइव नहीं लिखा था वो मैं लिख देता हूँ और करता हूँ सबमिट पे क्लिक, और फिर मेरे पास यहाँ पे एक मैसेज आता है your data has been submitted. तो यही चीज़ आप कैसे करोगे ये हम आज के इस वीडियो में सीखने वाले हैं। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए फुल ऑफ इन्फॉर्मेशन होने वाला है। साथ ही एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब नॉर्मल ध्यान देते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि जो बेसिक सिंटैक्स है like H T M L head, title, body, script, यही चीज़ें मैंने लिखी है। इसके अलावा कुछ भी स्टफ यहाँ पे मैंने नहीं लिखा है, और जिसका आउटपुट भी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे ब्लैंक है। अब यहाँ सबसे पहले काम हमें क्या करना है, सबसे पहले तो हमें एक फॉर्म डिजाइन करना है जिसपे हम वैलिडेशन अप्लाई करेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे आते हैं और जब हम फॉर्म डिजाइन करते हैं यानी कि इनपुट फील्ड से रिलेटेड एक फॉर्म बनाते हैं, तो सबसे पहला टैग क्या होता है, फॉर्म टैग, जिसके अंदर सारे इनपुट्स को हम लेंगे। तो हमने यहाँ पे लिखा फॉर्म। इसके बाद यहाँ पे मैं डालता हूँ पहला इनपुट जो कि है इनपुट टाइप इक्वल टेक्स्ट, ठीक है, ये हमने डाला। फिर हम यहाँ पे आते हैं, दूसरा हमने डाला इनपुट टाइप इक्वल पासवर्ड, यहाँ पे मैं डाल देता हूँ पासवर्ड, ठीक है, और मैंने यहाँ पे डाला input type equal password, double quotes के क्लोज, इसे करेंगे बंद, और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इनपुट टाइप इक्वल सबमिट, ठीक है, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आएंगे, कर देंगे रिलोड। अब इसे मैं यहाँ से ले आता हूँ थोड़ा सा यहाँ पे, ताकि हमारे पास यहाँ थोड़ा ज़्यादा स्पेस आ जाए और आपको देखने में आसानी हो। अब ये काफ़ी चिपक चिपक के आ रहा है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे बी आर टैग दे देता हूँ, जिसकी मदद से थोड़ा गैप आ जाएगा। तो बी आर यूज़ करते हैं हम लाइन ब्रेक के लिए। मैंने इसको किया कॉपी, यहाँ पे करेंगे पेस्ट और यहाँ पे कर दिया पेस्ट, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए करेंगे रिलोड, और आप देखोगे यहाँ पे गैप में हमें देखने को मिल जाता है। इसके साथ ही मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, लाइक मैंने यहाँ पे डाला यूजर आईडी, तो मैं यहाँ पे डालता हूँ यूजर आईडी। इसके बाद हमने यहाँ पे लिखा पासवर्ड इस तरीके से, और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ कंफर्म पासवर्ड, ठीक है, हमने यहाँ पे लिखा कंफर्म पासवर्ड।
कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे, कर देंगे रिलोड, और आप देख सकते हो कि इस तरीके से ये यहाँ पे आ जाता है। अब जो हमारा अपीयरेंस पार्ट है यानी कि एचटीएमएल का पार्ट है, यूजर आईडी पासवर्ड, वो तो हमें दिख गया, लेकिन अब हमें क्या करना है, स्क्रिप्ट सेक्शन में जाके हमें इसके पीछे बैकएंड कोडिंग करनी है कि इसमें क्या एक्शन अटेम्प्ट होगा। सबसे पहला काम तो ये है कि इसमें जो भी डेटा मैं लिख रहा हूँ उनमें से कोई भी खाली नहीं होना चाहिए, मतलब जितने भी इनपुट है उनमें कोई भी इनपुट खाली नहीं रहना चाहिए, सब में ही आपको डेटा डालना है। दूसरा यहाँ पे क्या हमें डालना है कि पासवर्ड दोनों में सेम डलेगा तभी ये सबमिट होगा, राइट। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले तो आते हैं स्क्रिप्ट सेक्शन में। यहाँ पे मैं क्या करूंगा कि इस इनपुट, इस इनपुट और इस इनपुट, तीनों इनपुट की वैल्यू को पहले मैं क्या करता हूँ, लिंक कर लेता हूँ, मतलब जो भी इसमें लिखा जाएगा वो वैल्यू हमारे पास आ जाए। तो यहाँ पे मैं लेता हूँ एक वेरिएबल ए, जिसके अंदर मैं ये बोलता हूँ कि डॉक्यूमेंट में से आपको एलिमेंट उठाना है, document dot get element by ID. ध्यान रहे कि यहाँ पे जो ई बड़ा है तो ई बड़ा ही होना चाहिए, जी छोटा है तो जी छोटा ही होना चाहिए, नहीं तो आपका एरर आएगा। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, एक आईडी देना है जिसकी मदद से मैं इनपुट को यहाँ ए के साथ कनेक्ट कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं इस इनपुट में एक आईडी दे देता हूँ, मैंने लिखा आईडी इक्वल एन वन, जो भी आईडी नंबर है आप या नाम देना चाहो आप दे सकते हो। तो मैंने आईडी लिखा एन वन और यही आईडी मैं डाल दूंगा एन वन यहाँ पे डबल कोट्स के अंदर। तो अब क्या है कि ये जो इनपुट है वो यहाँ से कनेक्ट हो गया और जो भी इसके अंदर वैल्यू लिखी जाएगी वो ए के अंदर स्टोर हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे आके कंट्रोल डी करता हूँ जिससे इसके डुप्लीकेट बन जाएंगे। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, ये पासवर्ड वाले को मैं आईडी दे देता हूँ एन टू, और यहाँ पे ये वाला जो पासवर्ड है कंफाइन पासवर्ड, इसको मैंने आईडी दे दी एन थ्री। आप यहाँ पे देख सकते हो ऑन स्क्रीन। तो यहाँ पे मैंने सबको क्या है अलग अलग आईडी यहाँ पे दे दिया। मैं इसको थोड़ा सा आगे कर देता हूँ, आपको कंफ्यूजन नहीं होगा फिर, ठीक है। ये रहा, तो इसको दी ID N one, N two, N three. और यहाँ पे मुझे क्या करना है, इनकी आईडियां चेंज करनी है एन टू और एन थ्री, ताकि इससे तीसरा वाला इनपुट कनेक्ट हो। और उसकी वैल्यू ए में स्टोर करिए, इसको बी में कर लेते हैं और इसको मैंने कर लिया यहाँ पे सी में स्टोर। इसके बाद हमें क्या करना है कि हमारे पास कंडीशन अप्लाई करनी है। पहली कंडीशन क्या है कि जो भी इसमें इनपुट फील्ड है वो कोई खाली नहीं रहना चाहिए। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, कंडीशन देने के लिए हम क्या यूज करते हैं, इफ. मैंने लिखा इफ और मैं बोल रहा हूँ कि ये जो ए है यानी कि पहला इनपुट, ये खाली नहीं रहना चाहिए। ए इक्वल इक्वल, दो बार इक्वल डालना है हमने लिखा, और डबल कोट्स डालना है दो बार, इसका मतलब होता है ब्लैंक, यानी कि ए खाली नहीं रहना चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्या दिया, और लॉजिकल ऑपरेटर। इसका यूज क्या होता है कि अगर मुझे ए बी सी तीन लॉजिक देने हैं तो मैं एक ही बार में दे सकता हूँ। तो मैंने ए का लॉजिक दिया यहाँ पे, फिर यहाँ मैं लिखूंगा कि जो बी है अगर वो खाली रहता है, या फिर दोबारा मैं और ऑपरेटर दूंगा सी, यानी कि ये तीसरा वाला इनपुट अगर ये खाली रहता है, तो ये मैंने यहाँ पे दिया इस तरीके से। फिर यहाँ पे हम देंगे curly bracket on curly bracket close, और अगर ऐसा होता है तीनों में से कोई भी खाली है तो यहाँ पे एक मैसेज शो करेगा कि ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी।
ये मैंने यहाँ पे लिखा और मैंने किया इसको क्लोज। अब ये सारे कोड्स अभी अलग अलग हैं, इन सबको एक में कंबाइन कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आऊंगा और फंक्शन क्रिएट कर लूंगा ताकि सारा डेटा एक ही में आ जाए। फंक्शन का नाम दे दिया मैंने डेटा और करली ब्रैकेट यहाँ किया ऑन और यहाँ पे आके करली ब्रैकेट किया क्लोज। तो अभी जो सारा कोड है वो आ गया है एक कैटेगरी में। यहाँ पे ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो कि सारा कोड क्या है हमारा एक सेक्शन में आ गया है। और अब मैं क्या करूंगा, इस फॉर्म के अंदर आऊंगा और यहाँ पे मैं एक एट्रीब्यूट दूंगा जो कि है ऑन सबमिट, यानी कि जब मैं सबमिट पे क्लिक कर रहा हूँ तो ऑन सबमिट जब भी होगा तो ये जो डेटा है हमारा ये कॉल हो जाए, मतलब ये जो फंक्शन है कॉल हो जाए। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ डेटा को आपको कॉल करना है, यानी इस फंक्शन को कॉल करना है। अब यहाँ पे देखो मैं इसको कंट्रोल एस करता हूँ, यहाँ पे आता हूँ, करता हूँ रिलोड। और अभी अगर मैं किसी भी फील्ड को खाली छोड़ूं, जैसे मान लो कि इसमें मैंने कोई डेटा डाल दिया, यहाँ पे ये डाल दिया, इसको खाली किया, सबमिट पे क्लिक किया, तो यहाँ पे क्या लिख के आ रहा है, ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी लिख के आ रहा है कि ये जो फील्ड है वो क्या है, मैंडेटरी है। तो यहाँ पे हमारा एक काम कर रहा है, मतलब पहला वाला काम कर रहा है। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट को समझना, अगर आप पहले के वीडियोस देख रहे हो तो आपको पता होगा, बट जो फ्रेश व्यूअर्स है उनके लिए मैं बता देता हूँ। यहाँ पे जो ये फॉर्म आप बनाते हो, कोई भी फॉर्म आप बनाओगे वेबसाइट में, तो वो जो फॉर्म है वो लिंक होता है दूसरे पेज से जो कि पीएचपी के थ्रू बिल्ट ऑन होता है। तो आप क्या करते हो, जब आप यहाँ सबमिट या लॉगिन पे क्लिक करते हो तो आप दूसरे पेज पे रिडायरेक्ट होते हो, यानी कि आपका फॉर्म सबमिट हो गया है, राइट। लेकिन यहाँ पे क्या है कि हमने दूसरा पेज तो अटैच नहीं किया हुआ, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक छोटा सा काम करते हैं हम, हम इसको पहले तो ओके कर देते हैं। यहाँ पे मैंने एक पेज बनाया है A B C dot H T M L। आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, इसमें मैंने कुछ नहीं करा। देखो एच टी एम एल, हेड और बॉडी, इसके अंदर सिर्फ मैंने डाला है एच वन कि your data has been submitted. ये इसलिए है ताकि मैं आपको एक्शन एट्रीब्यूट के बारे में बता सकूं, जिसकी मदद से क्या होता है कि अगर ये फॉर्म सबमिट हो गया, सारा कुछ सही है, तो आप दूसरे पेज पे रिडायरेक्ट हो सको। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आते हैं और मैं ये बोल रहा हूं कि अगर ये फॉर्म सबमिट हो जाता है, आपने सब कुछ सही लिखा है, डेटा सबमिट होता है, तो यहाँ पे एक एक्शन अटेम्प्ट होगा कि आप दूसरे पेज पे रिडायरेक्ट हो जाओगे। और उस पेज का नाम क्या रखा है मैंने, A B C dot H T M L. तो मैं डालूंगा A B C dot H T M L, ये मैंने लिखा, कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए, कर दिया रिलोड। तो अब यहाँ पे आप नोटिस करो कि अगर मैं यहाँ पे ये लिखा मैंने और मैंने इसको खाली छोड़ा है, मैंने क्या सबमिट पे क्लिक, तो यहाँ क्या लिख के आ रहा है, ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी, बता रहा है कि आपने इन दोनों को खाली छोड़ा, इन्हें भी भरना है। लेकिन मैं जब ओके करूंगा तो ये दूसरे पेज पे पहुंच रहा है, your data has been submitted. जबकि होना क्या चाहिए कि जब तक मैं इन्हें नहीं भरता दूसरे पेज पे नहीं जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आना है और यहाँ आने के बाद लिखना है रिटर्न फॉल्स। अब ये मैं क्यों लिख रहा हूं मैं समझाता हूँ। अगर मान लो कि एरर आ गया है तो इसका मतलब ये फॉल्स है और आपको यहीं पे रुकना है, तो इसलिए हम यूज कर रहे हैं रिटर्न फॉल्स। और मान लो अगर एरर नहीं आया तो यहाँ पे क्या होगा, रिटर्न ट्रू, मतलब कि ये आगे बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या लिख देता हूँ, रिटर्न या सिंपली ट्रू ही लिख देते हैं, मैंने लिखा ट्रू। और यहाँ पे मैं डेटा के आगे जो हमने ऑन सबमिट पे लगाया है फॉर्म के अंदर, यहाँ पे मैं डाल दूंगा रिटर्न।
तो यहाँ पे क्या होगा कि अब ये जो हमारा फंक्शन कॉल हुआ, अगर इसमें एरर आया तो ये रिटर्न फॉल्स हुआ और ये यहीं पे रुक जाएगा, आगे नहीं बढ़ेगा। लेकिन अगर ये ट्रू हुआ तो ये आगे बढ़ जाएगा। मैं आपको शो करता हूँ, मैंने कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए, कर दिया रिलोड, और मैं देखो इसमें डाली मैंने user ID, password, confirm password, मैंने नहीं भरा, सबमिट पे क्लिक किया, ऑल फील्ड्स आर मैंडेटरी किया, ओके। तो अभी भी मैं यहीं का यहीं हूँ, जबकि पहले क्या हो रहा था, मैं दूसरे पेज पे रिडायरेक्ट हो जा रहा था। और जैसे मैं इसमें भी कुछ भी लिख दूंगा, इसमें भी कुछ भी लिख दूंगा, करूंगा सबमिट पे click, your data has been submitted. तो 90% काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब बचा यहाँ पे एक ही टर्म, पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड का, मतलब जो पासवर्ड मैं इसमें डाल रहा हूँ वही इसमें भी होना चाहिए। इसके लिए बस आपको करना क्या है, ये जो इफ कंडीशन मैंने दी है इसको आप सिंपली यहाँ तक कॉपी कर लो और यहाँ पे आके आप सिंपली इसको पेस्ट कर दो। हमने क्या पेस्ट, और आपको पता है जब मल्टीपल कंडीशन यूज करते हैं तो हम क्या करते हैं, एल्स इफ यूज करते हैं। तो पहला इफ है और दूसरा वाला हमें क्या करना है, यहाँ पे करना है एल्स इफ, बस इतना करना है और कंडीशन चेंज कर देना है। कंडीशन क्या है कि अगर जो बी है, यानी कि अगर मैं इसकी बात करूं, यह है बी, हमने इसकी वैल्यू किसमें स्टोर कराई है, बी में, इसकी सी में। तो मैं बोल रहा हूं कि मान लो कि जो बी के अंदर आपने वैल्यू डाली, अगर वो नॉट इक्वल है, नॉट इक्वल का सिंबल ये होता है सी के, यानी कि कंफर्म पासवर्ड के, तो ये एरर आएगा। एरर क्या आएगा कि प्लीज एंटर सेम पासवर्ड, ठीक है, ये मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। मैंने क्या कंट्रोल एस, यहाँ पे आए कर दिया रिलोड। अब मैं यहाँ पे ये वाली ईमेल आईडी ली, पासवर्ड डालता हूँ वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे आया मैं, मैंने क्या one two three four five नहीं डाला, सबमिट किया, प्लीज एंटर सेम पासवर्ड। अब मैं जैसे यहाँ पे सेम पासवर्ड डालूंगा, फाइव डाला, सबमिट किया, your data has been submitted. तो यहाँ पे जो हम ये form validation कर रहे हैं कंफर्म पासवर्ड में, इसमें सिर्फ हमने इतना सा लॉजिक लगाया, बी नॉट इक्वल है सी के। आई होप कि ये टर्म आपको क्लियर हुआ होगा और ये जो ट्यूटोरियल है वो आपको समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.